जय हिंद और जोहार। आज के इस वीडियो में हम लोग पेसा एक्ट के बारे में समझेंगे। जब हम लोग पेसा एक्ट के बारे में बात करते हैं साथियों, तो ये एक कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है। जब भी आप पेसा एक्ट के बारे में पढ़ते हैं तो आप लोगों को चीजें क्लियर नहीं हो पाती, आप सारी चीजों को समझ नहीं पाते कि पेसा एक्ट आखिर है क्या, क्या है इसकी ए टू जेड इंफॉर्मेशन। मैंने अपने हर एक वीडियो में यही प्रयास किया है कि चीजों को मैं आप लोगों को इतनी सरलतापूर्वक समझाऊं कि एक फाइव क्लास में पढ़ने वाला बच्चा भी चीजों को आसानी से समझ पाए। इसलिए मैं अपने हर एक वीडियो में उन कठिन शब्दों का प्रयोग ना करते हुए ठेठ आसान, जो आप अपने देसी शब्दों के माध्यम से जो चीजों को समझ पाते हैं, उसी भाषा में मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करता हूं। इससे पहले मैंने जो भी वीडियो बनाई, चाहे वो सीएनटी के ऊपर हो, एसपीटी के ऊपर हो या किसी भी टॉपिक पे हो, किसी भी कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक पे हो, आपने बहुत सरलतापूर्वक उसे समझा है। और आज मैं पूरा प्रयास करूंगा कि इस पेसा एक्ट को भी मैं उसी साधारण भाषा में आप लोगों को समझाऊं ताकि ए टू जेड इंफॉर्मेशन आप लोगों को मिल सके। तो आइए साथियों, आज के इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। चलिए कहानी को बिल्कुल शुरू से शुरू करते हैं और समझते हैं कि पेसा एक्ट क्या है, ये किन किन राज्यों में लागू है, झारखंड के किन किन जिलों में लागू है, पेसा एक्ट की आखिर आवश्यकता क्यों पड़ी, और एकदम सरल शब्दों में समझते हैं कि पेसा एक्ट क्या है और कैसे इससे लोग प्रभावित हैं। मेरे पीछे लगी तस्वीर से आप पता कर सकते हैं कि यह पेसा एक्ट किससे संदर्भित है। आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं कि पंचायत की तस्वीर है। आपने अपने गांव मोहल्ले में, अपने कस्बे में आज भी ये पंचायत आपने देखा होगा, इस प्रकार की ग्राम सभाएं आपने देखी होगी। तो पूरा पेसा एक्ट इसी पंचायत, इसी ग्राम सभा से संबंधित है। इतिहास में जब हम लोग बात करें, जब देश में अंग्रेज नहीं आए थे, जब मुगल वंश का शासन हुआ करता था, उस दौर में देश में कई सारी रियासतें हुआ करती थी, कई सारे कस्बे हुआ करते थे और भारतवर्ष में, भारत के तमाम राज्यों में क्षेत्रीय राजवंशों का दबदबा हुआ करता था। जब क्षेत्रीय राजवंश हुआ करते थे उस समय प्रत्येक गांव में, प्रत्येक कस्बे में एक पंचायत होता था। उस पंचायत में आ, मुखिया होते थे और मुखिया किसी भी प्रकार का जो मुकदमा है, आज के डेट में आप कोई भी गलत काम आपके साथ होता है, किसी प्रकार का अपराध होता है, आप जिस प्रकार से अदालत में जाते हैं उसी प्रकार से उस दौर में जो दीवानी और फौजदारी मुकदमे होते थे, दीवानी मुकदमा मतलब बड़े, जैसे बलात्कार हुए, रेप हुए, मर्डर हुए, इन सभी चीजें घटनाओं को हम लोग दीवानी मुकदमा के अंतर्गत रखते हैं और फौजदारी मुकदमा के अंतर्गत हो गया छोटे मोटे छुटपुट जो घटनाएं हो जाती थी, है ना, यानी कि किसी को चोरी करना, किसी को दो थप्पड़ मार देना, किसी को गाली दे देना, ये दीवानी और फौजदारी मुकदमा हुआ, जिसके बारे में जो भी इस तरह का अपराध, अगर आपराधिक घटनाएं होती थी तो मामले को लेकर के पंचायत में जाया जाता था। पंचायत के जो मुखिया होते थे और पंचायत के जो सदस्य होते थे वो इस पूरे अपराध को सुन करके दंड निर्धारित करते थे। गांव में किसी भी प्रकार का प्रशासन से संबंधित कोई भी क्षेत्र हो, गांव का खनिज संसाधन हो, गांव की वन संपदा हो, उसका कैसे सदुपयोग होना चाहिए, ये सभी जो है इतिहास के समय से चलता आया था। ग्राम पंचायत इसका नेतृत्व करता था कि हमारे गांव में जो चीजें हैं, हमारे गांव का जो आ, संसाधन है, उस संसाधन का सदुपयोग किस प्रकार से करना है। समय के साथ धीरे धीरे ये ग्राम पंचायत कमजोर होता चला गया। जब देश में ब्रिटिश ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स आए, ईस्ट इंडिया कंपनी आई और अलग अलग विदेशी आक्रमणकारियों के कारण धीरे धीरे ये ग्राम पंचायत समाप्त होने लगा। खैर, समय का दौर गुजरता है और हमारा देश आजाद हो जाता है, लेकिन आजादी के साथ ये जो हमारी परंपरा बन चुकी थी, अब ग्राम पंचायत धीरे धीरे कमजोर होता चला जा रहा था। समय का दौर गुजरते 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 हम लोग 19वीं शताब्दी में आ जाते हैं, है ना, नाइन्टीज के दशक में आ जाते हैं और साल होता है 1990 का दशक। हमारा ये जो ग्राम पंचायत है, ये जो पंचायत व्यवस्था थी, जो परंपरागत शासन व्यवस्था थी, वो धीरे धीरे इतना कमजोर हो जाता है कि लोगों को चिंताएं सताने लगती है और लोग विरोध प्रदर्शन करना शुरू कर देते हैं, लोग सरकार के सामने धरनाएं करना शुरू कर देते हैं। सरकार, आपको पता है कि शुरू से ही एसटी, एससी, ओबीसी कम्युनिटी को आरक्षण देती है और जब जब एसटी और एससी कम्युनिटी के बारे में बात आती है तो सरकार को झुकना पड़ता है। तो ठीक उसी प्रकार से धीरे धीरे समय गुजरता हुआ साल उन्नीस सौ बानवे का दशक आ जाता है और साल उन्नीस सौ बानवे के दशक में पहली बार पंचायत को संवैधानिक दर्जा मिलता है, यानी कि उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में ही आपका तिहत्तरवां संविधान संशोधन होता है और उसी संवैधानिक संविधान संशोधन के माध्यम से पंचायत जो था उसको एक संवैधानिक हक मिल जाता है। यानी कि जब पंचायत आप आज के डेट में देख रहे हो, पहले उस पंचायत का संवैधानिक दर्जा नहीं था, यानी कि मान्यता नहीं था। बाद में उन्नीस सौ बानवे में तिहत्तरवां संविधान संशोधन के साथ ही पंचायत को एक संवैधानिक दर्जा मिल गया, यानी कि सरकार अब ये जानती है कि पंचायत हमारे संविधान के दायरे के अंतर्गत आता है और पंचायत में होने वाले सभी कार्यशैली सरकारी कार्य कार्य के अंतर्गत आएंगे। पहले ये गैर सरकारी कार्य के अंतर्गत आते थे। आइए हम लोग चीजों को समझते हैं। ये तस्वीर जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं यही पंचायत है, इसी को हम लोग ग्राम सभा के नाम से भी जानते हैं। आपके गांव मोहल्ले में आज के डेट में भी कोई छोटी मोटी घटनाएं अगर होती है तो उस केस में आप अपने गांव के मुखिया, सरपंच, वार्ड, जिला परिषद इत्यादि को बुला करके इस प्रकार की ग्राम सभाएं गांव के बुजुर्गों के सामने तैयार करते हैं और आपका ये पंचायत में ही बहुत सारे फैसले लिए जाते हैं छोटे छोटे मुकदमे के, है ना। आगे हम लोग बढ़ते हैं। जब हम लोग पेसा एक्ट के बारे में बात करें तो सबसे पहले तो इसके हम लोग फुल फॉर्म को समझ लेते हैं, इसका पूरा नाम क्या है। तो पेसा एक्ट के बारे में जब हम लोग बात करते हैं तो इसका पूरा फुल फॉर्म हुआ the provisions of panchayat extension to schedule areas, या इसको आप शॉर्ट फॉर्म में अगर कहना चाहे तो आप यहां से भी पढ़ सकते हैं, panchayat extension to schedule area. Hindi में अगर बात करें तो पंचायतों को अधिसूचित क्षेत्रों तक विस्तार अधिनियम। आप इसको अधिसूचित क्षेत्र भी कह सकते हैं या अनुसूचित क्षेत्र भी कह सकते हैं, अनुसूचित क्षेत्र भी कह सकते हैं, है ना। तो नाम से ही पता चल रहा है कि जो हमारे पंचायत है उनको शेड्यूल एरिया में एक्सटेंड करना यानी कि विस्तार करना। अब शेड्यूल एरिया क्या होता है, तो शेड्यूल एरिया को आप लोग ध्यान से समझ लेंगे। जो अधिसूचित क्षेत्र है या जो अनुसूचित क्षेत्र है इसको आप ध्यान से एक बार समझ लीजिए, क्योंकि इस शब्द का प्रयोग हम पूरे वीडियो में कई बार करेंगे। तो शेड्यूल एरिया का मतलब होता है वैसा क्षेत्र जहां आदिवासियों आदिवासियों की जनसंख्या अधिक है, पचास प्रतिशत से ज्यादा जहां पर जिस क्षेत्र में आदिवासी बहुल्य प्रदेश आप कह सकते हैं उसी क्षेत्र को शेड्यूल एरिया कहा जाता है।
तो उसी शेड्यूल एरिया में यह तिहत्तरवां संविधान संशोधन जब होता है तो कहा जाता है कि शेड्यूल एरिया में तिहत्तरवां संविधान संशोधन लागू नहीं होगा, और अगर लागू होगा तो मॉडिफिकेशन के साथ, जो भी पर्याप्त मॉडिफिकेशन है उसके साथ। आइए चीजों को और हम लोग सरलतापूर्वक समझने के। तो जैसा मैंने आपको बताया कि साल उन्नीस सौ बानवे के दशक में तिहत्तरवां संविधान संशोधन होता है और पंचायत को संवैधानिक दर्जा प्राप्त हो जाता है, लेकिन शेड्यूल एरिया यानी कि अनुसूचित क्षेत्र में यह तिहत्तरवां संविधान संशोधन लागू नहीं होता है और कहा जाता है, कंडीशन रखी जाती है अगर होगी भी तो पर्याप्त मॉडिफिकेशन के बाद ही होगी। ऐसा क्यों, वो भी मैं आपको समझाता हूं। जैसा मैंने अभी बताया कि क्योंकि अनुसूचित क्षेत्र का प्रशासन देश के सामान्य प्रशासन से हमेशा ही भिन्न रहा है, यानी कि शुरुआती काल से, शुरुआत से अंग्रेजों को भी यह पता था कि देश जो गांवों का रियासत है, जो गांव एस टी एस सी का जो प्रशासन है, आदिवासियों का जो प्रशासन है, वो देश के प्रशासन से बिल्कुल भिन्न है। तो वही मैंने लिखा है कि अंग्रेजों के समय से ही इस बात का ध्यान रखा गया था कि आदिवासियों का प्रशासन देश के प्रशासन से कुछ हद तक भिन्न है, जिससे आदिवासियों की संस्कृति, परंपरा, रीति रिवाज एवं प्रशासन में किसी भी प्रकार का आघात न पहुंचे, है ना। यानी कि जब तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ, पंचायत को एक संवैधानिक दर्जा मिला। संवैधानिक दर्जा का मतलब क्या? अब पंचायत पर अधिकार हो गया सरकार का, यानी कि सरकार वहां पे निर्वाचन करेगी। आप देखते हैं बहुत सारे ऐसे गांव होते हैं जहां पे निर्वाचित मुखिया होते हैं, निर्वाचित सरपंच होते हैं, वार्ड होते हैं, तो सरकार का अधिकार हो गया। लेकिन आदिवासियों का कहना था कि इस प्रकार से हमारी जो संस्कृति है, हमारी जो रीति रिवाज है, हमारी जो परंपरा है, जिसके अनुसार हम लोग दंड देते हैं, जो भी पंचायत में निर्णय होता है हम लोग उसको रीति रिवाज अपने संस्कृति के अनुसार देते हैं। अगर पंचायत को आप संवैधानिक दर्जा दे देंगे तो वहां पे निर्वाचित मुखिया आएगा, निर्वाचित अध्यक्ष आएगा हमारे पंचायत का। तो इस केस में हम लोग पंचायतों का निर्णय कहाँ अपने अनुसार ले पाएंगे? हमारा जो भी गांव का खनिज संसाधन है, वन संपदा है, ये संवैधानिक दर्जा मिल जाने से सारी खनिज संपदाओं का जितना भी हमारा वन संपदा है, इस सब पर अधिकार सरकार का हो जाएगा। इस कंडीशन में हम लोग तिहत्तरवां संविधान संशोधन के अंतर्गत जो भी कानून बन रहा है उस कानून का हम लोग पालन नहीं करेंगे, और अगर पालन करेंगे तो मॉडिफिकेशन होना चाहिए कि अध्यक्ष हम लोग डिसाइड करेंगे, जो भी खनिज संसाधन बाहर जाएंगे वो हम लोग डिसाइड करेंगे। तो इस प्रकार से इन सभी शब्दों का तालमेल बैठा करके बहुत सारे प्रोटेस्ट होते हैं, S T S C community आते हैं, आंदोलन करते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं, तब जाकर के जो सरकार है एक कमेटी का गठन करती है। उस कमेटी को आप लोग जानते हैं, है ना। तो वही बात है कि तिहत्तरवां जब संविधान संशोधन होता है, उस कमेटी में मैं आ रहा हूं, चीजों को समझिए कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन में तय होता है कि जो पांचवी अनुसूची में शामिल दस राज्य हैं उनमें तिहत्तरवां संविधान संशोधन का प्रभाव नहीं रहेगा, ये सभी अनुसूचित क्षेत्र है। यानी कि जो मैंने आपको बताया कि जब बहुत ज्यादा आंदोलन होते हैं, बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट होते हैं, तब सरकार ये निर्णय लेती है कि जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत पंचायत को संवैधानिक दर्जा मिला है वो दस राज्यों के कुछ जिलों में लागू नहीं होंगे, यानी कि अनुसूचित जो क्षेत्र होंगे वहां पर लागू नहीं होंगे। और अनुसूचित क्षेत्र मतलब आप आसानी से आप समझ पाए होंगे आदिवासी बाहुल्य क्षेत्र, ठीक है। और चीजों का समझिए। अच्छा, लागू होने का कारण क्या है, लागू नहीं होने का कारण क्या है? क्योंकि अनुसूचित क्षेत्रों में परंपरागत शासन व्यवस्था होती है, परंपरागत उनकी पुराने समय से चली आई चली आई परंपरागत शासन व्यवस्था है, जिसके कारण वहां पर हम लोग तिहत्तरवां संविधान संशोधन को लागू नहीं कर सकते। हाँ, अगर करेंगे तो फिर कुछ मॉडिफिकेशन के साथ। जब हम लोग इन दस राज्यों के बारे में बात करें कि भारत में टोटल दस ऐसे राज्य हैं जो अनुसूचित क्षेत्र के दायरे में आते हैं, है ना, शेड्यूल्ड एरिया के दायरे में आते हैं, तो उन दस राज्यों के बारे में हम लोग बात करें तो आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा, राजस्थान और तेलंगाना। ये दस ऐसे राज्य हैं जो आपका शेड्यूल्ड एरिया के अंतर्गत है। यहाँ पर यानी कि यहाँ पे एसटी कम्युनिटी के लोग, एससी कम्युनिटी के लोग ज्यादा बहुतर आबादी में पाए जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो जैसे हमने बताया कि जब बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट होते हैं, बहुत ज्यादा आंदोलन होते हैं, सरकार समझ नहीं पाती कि अब इसके बाद हम लोग क्या करें, तो उस केस में एक कमेटी का गठन होता है, एक समिति का गठन होता है, जिसका नाम रहता है दिलीप सिंह भूरिया। दिलीप सिंह भूरिया उसके अध्यक्ष रहते हैं, है ना। तो दिलीप सिंह भूरिया के नाम पर ही एक कमेटी बनता है जिसका नाम रहता है भूरिया कमेटी। कमेटी को ही आप हिंदी में समिति कहते हैं, ठीक है। देखिए, ये जो भूरिया कमेटी है यही रिकमेंडेशन और आइडिया देती है कि किस प्रकार से आप इस मसले का समाधान निकाल सकते हैं, कैसे आप आदिवासियों को शांत कर सकते हैं, कैसे आप जो भी एसटी एससी कम्युनिटी के लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं तिहत्तरवां संविधान संशोधन को शेड्यूल एरिया में लागू करने को लेकर के, उसको आप कैसे शांत कर सकते हैं। तो अंततः ये एक आइडिया देते हैं, एक रिकमेंडेशन देते हैं कि जिस राज्य में अनुसूचित क्षेत्र है उस क्षेत्र में परंपरागत शासन व्यवस्था को ही लागू कर देना चाहिए, यानी कि जो पुराने समय से वहां पर चला आ रहा है परंपरागत शासन व्यवस्था वही लागू होना चाहिए, लेकिन उसकी हम लोग उसको हम लोग संरक्षित करेंगे। कहने का मतलब यह है कि आप शासन करो, हम आपको प्रोटेक्ट करने के लिए तैयार हैं, यानी कि आपके लोगों में से भी कोई गलती ना करे और हमारे लोगों की तरफ से भी कोई गलती ना हो। और जब ये बात रखी जाती है तब सरकार भी इस बात को मान लेती है और जो ग्राम सभा है, जो पंचायत है, वो भी इस बात को मान लेती है कि ठीक है, यानी कि सारा अधिकार तो हमारे पास ही है, बस हम लोगों के बॉडीगार्ड के रूप में संरक्षित करने के लिए सरकार हमारा साथ देगी। तो वही यहाँ पर तय होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में भूरिया समिति के आइडिया को ध्यान में रखते हुए एक विधेयक संसद में पेश होता है और राष्ट्रपति के हस्ताक्षर लगने के बाद ही वो विधेयक एक विधि बन जाता है, यानी कि एक कानून बन जाता है, जिस कानून को आप पेसा कानून के नाम से जानते हैं, पेसा एक्ट के बारे के नाम से जानते हैं। और इस कानून में यही मेंशन रहता है कि अनुसूचित क्षेत्र में जो परंपरागत शासन व्यवस्था है, जो ट्रेडिशनल पंचायत सिस्टम है, वही लागू रहेगी और उसे संरक्षित करने का अधिकार सरकार के पास होगा। उस क्षेत्र में परंपरागत शासन व्यवस्था को को ही वहीं के स्थानीय परंपरा और रीति रिवाज के अनुसार संचालित करना अनिवार्य है। यानी कि जो भी अब आ, मामले हैं, जो भी आपके रूल्स एंड रेगुलेशन होगा, वो पंचायत डिसाइड करेगा, वो ग्राम सभा डिसाइड करेगा, वो सरकार डिसाइड नहीं करेगा। सरकार आइडिया दे सकती है, लेकिन सरकार जबरदस्ती नहीं कर सकती।
बात आ रहा है चीजों को समझने में, आगे हम लोग बढ़ते हैं और मजा आएगा आप लोगों को कहानी को समझ। देखिए, जब हम लोग जनजातियों में बात करें तो उनकी जो प्रथा होती है उसी प्रथा को उनका कानून कह दिया जाता है। ठीक है, जब जनजातियों में हम लोग बात करें उनकी जो प्रथा पुराने समय से चली आए आ रही है उसी को वे लोग कानून कह देते हैं और उसी के हिसाब से सारा मुकदमा वे लोग करते हैं। झारखंड में अगर बात करें तो झारखंड के तेरह जिले, वो तेरह जिले क्या है मैं बता दूं तो साहेबगंज, पाकुड़, दुमका, जामताड़ा, लातेहार, रांची, खूंटी, गुमला, लोहरदगा, सिमडेगा, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां, है ना। ये आपके तेरह जिला ऐसे हैं जो आपके अनु अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। कुछ जगह पे आपने चौदह या सोलह भी पढ़ा होगा, वो सोलह कैसे हुआ उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा, समझिए। तो झारखंड के तेरह जिले के एक सौ इकतीस प्रखंड के दो हजार चौबीस ग्राम पंचायत पूर्णतः अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत है। पूर्णतः अनुसूचित क्षेत्र का मतलब यानी कि हंड्रेड परसेंट यहां पर जो है यह अनुसूचित क्षेत्र के दायरे में रखे गए, ठीक है। जबकि अगर हम लोग बात करें कि तीन इसके अलावा पलामू, गढ़वा और गोड्डा, ये तीन एक और जिले हैं जो आंशिक रूप से अनुसूचित क्षेत्र में शामिल है, यानी इन क्षेत्रों में एक आध पंचायत या एक आध प्रखंड ही शेड्यूल एरिया है। कहने का मतलब यह है कि ये जो तेरह जिला है यहाँ पर हंड्रेड परसेंट परंपरागत पंचायत शासन व्यवस्था होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ये पूर्णतः अनुसूचित क्षेत्र है, लेकिन ये क्या है, आंशिक रूप से अनुसूचित क्षेत्र है। कहने का मतलब आप आसानी से समझो कि इन क्षेत्रों में 50 परसेंट से ज्यादा आदिवासी समुदाय के लोग रहते हैं और इसमें लगभग लगभग 50 परसेंट, पैंतालीस परसेंट, चालीस परसेंट के आसपास रहते हैं, इसलिए इनको आंशिक रूप से कहा जा रहा है, आंशिक रूप से कहा जा रहा है अनुसूचित क्षेत्र के दायरे में रखा जा रहा है। बात आया समझ में? और चीजों को समझ आइए। देखिए, पेसा एक्ट के अब हम लोग प्रावधानों को समझ लेते हैं कि पेसा एक्ट आखिर इतना शक्तिशाली कैसे है, इतना पावरफुल कैसे है। एक एक करके हम लोग चीजों को समझते हैं। तो शुरुआती दो तीन बिंदुओं में हम लोग इनके उद्देश्य को और प्रावधानों को दोनों को हम लोग एक साथ समझने का प्रयास करेंगे, क्योंकि दोनों एक ही की तरह है। प्रावधान मतलब प्रोविजंस। समझिए कि प्रत्येक गांव में पेसा एक्ट में कहा गया कि प्रत्येक गांव में गांव में एक ग्राम सभा होगा, एक पंचायत होगा। पंचायत को ही ग्राम सभा आप कह सकते हैं अपनी भाषा में। तो प्रत्येक गांव में एक ग्राम सभा होगा, एक पंचायत होगा, जो लोगों की प्रथा, परंपरा, रीति रिवाज, सांस्कृतिक पहचान, सामुदायिक प्रबंधन प्रबंधन के परंपरागत विधि का संरक्षण करेगा। जो मैंने आप लोगों को बताया कि नॉर्मल ये ट्रेडिशन नहीं है, नॉर्मल एरिया नहीं है, ये ओनली अनुसूचित जो क्षेत्र है, जो आपका शेड्यूल एरिया है, उन सभी शेड्यूल एरिया में कहा गया कि वहां पर क्या होगा, एक पंचायत होगा, एक ग्राम सभा होगा। और ग्राम सभा में जितने भी कानून बनेंगे, जो भी नियम बनेंगे, कैसे किसी को आ, किसी के अपराध का दंड देना है, कैसे वहां पे कोई मिनरल्स प्राप्त होता है तो मिनरल का किस प्रकार से सदुपयोग करना है, किसी को अगर लाइसेंस देना है माइनिंग करने का, उसके एरिया में मान लीजिए कि कोयले का खदान है, वहां पे माइनिंग करने का अगर किसी भी प्रकार का खदान है, किसी भी प्रकार का उद्योग लगाना है, तो उसका लाइसेंस देने की सारी जिम्मेदारी ये सारे ग्राम सभा के पास होता है। अगर आपके पास वन संपदा है, आपके वनों में कोई ऐसा प्राकृतिक चीज है या वन संपदा है जिसका सरकार प्रयोग करना चाहती है तो सरकार आपसे अनुमति लेगी, माइनिंग करने के लिए अनुमति लेगी, वहां पर सरकारी कोई भी प्रोजेक्ट लगने के लिए वहां पे ग्राम सभा से अनुमति लिया जाएगा। इतना पावरफुल होता है आपका शेड्यूल एरिया में ये पेसा एक्ट, जिसको आप अभी तक नहीं समझ पा रहे थे। तो आशा करते हैं आप चीजों को समझ पा रहे होंगे। और आगे बढ़ते हैं, यदि किसी राज्य में अनुसूचित क्षेत्र है तो उनके संदर्भ में राज्य सरकार, विधानसभा, राज्य सरकार या विधानसभा बात करें, ऐसा कोई कानून नहीं बना सकती जो परंपरागत पंचायत व्यवस्था के विरुद्ध हो। यानी कि जो आपका राज्य का सरकार है या जो विधानसभा है वो संपूर्ण झारखंड के तमाम राज्यों में, तमाम जिलों में वो कानून लागू कर सकती है। विधानसभा से या राज्य सरकार अपने तरफ से एक कानून लागू कर सकती है, लेकिन परंपरागत शासन व्यवस्था जिस क्षेत्र में है वहां पर आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि पेसा एक्ट के अंतर्गत ये कानून आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर पेसा एक्ट के दायरे में ये कानून नहीं आ रहा है तो वहां पे आप पेसा उस कानून को इंप्लीमेंट ही नहीं कर पाओगे। यानी कि झार-, झारखंड राज्य की विधानसभा, झारखंड सरकार झुक जाएगी, पेसा एक्ट में इतना पावर है। आगे बढ़ते हैं, अनुसूचित क्षेत्र में ग्राम सभा या पंचायत को व्यापक अधिकार है। जो हमने बताया कि अनुसूचित क्षेत्र में जो ग्राम सभा होता है, जो पंचायत होता है, उसके पास बहुत ज्यादा अधिकार होता है, बहुत ज्यादा पावर होता है। इसलिए राज्य सरकार जनजातियों के पारंपरिक कानून, प्रथा और रीति रिवाज को ध्यान में रख करके ही कोई कानून बनाएगी। यानी कि कोई भी राज्य सरकार जब कानून बनाती, कोई भी कानून विधानसभा से पास होता है, तो उस कानून में पहले से ही ध्यान रखा जाता है कि ये पेसा एक्ट के दायरे में नहीं होना चाहिए, क्योंकि पेसा एक्ट में दायरे में रह-, रहेगा तो किया कराया में पानी फिर जाएगा, वो उधर से आवाज वो लोग उठाएंगे और पेसा एक्ट के खिलाफ हम लोग नहीं जा सकते, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट फिर हम लोगों को छोड़ेगी नहीं। आगे बढ़ते हैं, जब हम लोग पेसा एक्ट के बारे में बात करें साथियों, तो जैसे मैंने बताया उनमें उसके प्रोविजंस में और कुछ चीजों का, आ, चीजों के बारे में कहा गया है। पहला इसके बाद है कि अनुसूचित क्षेत्र में ग्राम सभा का एक अध्यक्ष का अधिकार होगा। जो अनुसूचित क्षेत्र होगा, जो शेड्यूल एरिया होगा, वहां पे ग्राम सभा होगा, जो पंचायत होगा, उसका एक अध्यक्ष होना कंफर्म है। एक अध्यक्ष हमेशा होना ही चाहिए, लेकिन वो अध्यक्ष का निर्वाचन नहीं होगा, उस अध्यक्ष का कभी भी चुनाव नहीं होगा। वही वाला मेंशन है कि वहां पे निर्वाचित मुखिया नहीं होंगे, वहां पर परंपरागत मुखिया होंगे। जब आप झारखंड जेके पढ़ते हैं तो आप लोगों के सामने आता है परंपरागत शासन व्यवस्था। मुंडा, मुंडा के बारे में पढ़ते हैं, मानकी के बारे में पढ़ते हैं, महतो के बारे में पढ़ते हैं, पाहन पहने के बारे में पढ़ते हैं आप लोग। तो सेम वही बात है कि यहाँ का जो परंपरागत मुखिया रहता है उसको आप मुंडा के नाम से भी जानते हैं, मानकी के नाम से भी जानते हैं, पाहन या महतो के नाम से भी जानते हैं। ये पुराने समय से चलता आ रहा है। बात आ रहा है समझ में? आगे बढ़ते हैं। यदि अनुसूचित क्षेत्र में कोई भी जमीन का अधिग्रहण हो रहा है तो ग्राम पंचायत या ग्राम सभा या पंचायत से अनुमति लेना अनिवार्य है। अधिग्रहण करने का मतलब क्या? सरकारी कोई प्रोजेक्ट अगर लग रहा है, ठीक है, सरकारी कोई भी अगर प्रोजेक्ट लग रहा है वहां पे, तो सरकार को वहां आकर के परमिशन लेना पड़ेगा, ठीक है। कोई भी अगर, अ, प्राइवेट कंपनी आ रही है तो प्राइवेट कंपनी अगर वहां पे इंडस्ट्रियलाइजेशन करना चाहती है तो ग्राम सभा पंचायत को उसको परमिशन लेना पड़ेगा।
खैर, अनुसूचित क्षेत्र में जो भी खनिज संसाधन होंगे, जो खनन होंगे, जो माइनिंग होंगे, जो वन संपदाएं होंगी, जो भी प्राकृतिक चीजें होंगी, उनका ऑनरशिप किसके पास होता है? ग्राम सभा पंचायत के पास होता है, ग्राम सभा या पंचायत के पास होता है। अतः इन सभी अनुसूचित क्षेत्र में अगर इन सभी चीजों का प्रयोग करने के लिए किसी भी प्राइवेट कंपनी को या किसी भी गवर्नमेंट को अगर लाइसेंस चाहिए, खैर गवर्नमेंट ही आएगी लाइसेंस मांगने के लिए, चाहे प्राइवेट कंपनी को भी क्यों ना ओपन करना पड़े, तो लाइसेंस के लिए भी पंचायत पंचायत का जो ग्राम सभा है उससे अनुमति लेना अनिवार्य है, तभी आप वहां पर कोई काम शुरू कर सकते हैं। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कि अनुसूचित क्षेत्र में कोई अगर जमीन अतिक्रमण कर हो रहा है, अतिक्रमण मतलब क्या, जमीन का कब्जा कर लेना। आप देखते हैं कि बहुत सारे S T S C community के लोगों का जमीन कब्जा कर लिया जाता है, गलत डॉक्यूमेंट्स बना करके जमीन कब्जा कर लिया जाता है। तो ऐसी कंडीशन में अगर आप अनुसूचित क्षेत्र में किसी रहने वाले किसी व्यक्ति का जमीन अधिग्रहण अतिक्रमण कर लेते हैं, अतिक्रमण मतलब होता है कब्जा, अधिग्रहण मतलब होता है कि शामिल होना, तो अतिक्रमण अगर करते हैं तो उस कंडीशन में ग्राम सभा क्या करेगी, उस अतिक्रमण जमीन को वहां से हटा बेदखल कर सकती है उस व्यक्ति को। ग्राम सभा और पंचायत के पास इतना पावर होता है कि उस जमीन से आपको हटा देगी, सरकार भी कुछ नहीं रोक सकती, सरकार तक नहीं रोक सकते। ग्राम सभा जानते हैं ना, ग्राम सभा के पास आज के डेट में भी मैं ये दावे के साथ कह सकता हूं कि अपने पावर के बारे में ग्राम सभा को भी पता नहीं। ये झारखंड के जो तेरह जिले हैं, इन तेरह जिलों में बताऊंगा कि पेसा एक्ट में झारखंड में खुलेआम उल्लंघन हो रहा है। पेसा एक्ट के बारे में जब हम लोग बात करते हैं, झारखंड में खुलेआम झारखंड सरकार इसका उल्लंघन कर रही है और उस क्षेत्र में रहने वाले लोगों को भी इसके बारे में जानकारी नहीं। पेसा एक्ट को वे लोग विस्तार पूर्वक पढ़ ही नहीं पाए कि यहाँ पर क्या हमारे साथ गलत हो रहा है, उन चीजों के बारे में भी हम लोग बात करेंगे बहुत जल्द, आगे बढ़ते हैं। खैर, पेसा एक्ट पर राष्ट्रपति का हस्ताक्षर होता है और राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के साथ ही यह घोषित हो गया था कि अनुसूचित क्षेत्र में कोई भी सरकार का कानून निष्क्रिय रहेगा जो पेसा एक्ट के अनुरूप नहीं होगा, है ना। राष्ट्रपति का साइन का मतलब यह होगा, राष्ट्रपति देश का पहला नागरिक, तो राष्ट्रपति के साइन के साथ ही यह क्लियर हो गया था कि देश में चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट ही कोई कानून ना बना दे, उसको अगर अनुसूचित क्षेत्र में अगर उसको लागू करना है तो वो पेसा एक्ट के दायरे में ही होना चाहिए। पेसा एक्ट के दायरे में नहीं है तो वो कानून उस क्षेत्र में निष्क्रिय रहेगा। आप समझिए, उस क्षेत्र में कोई कानून का इंप्लीमेंट ही नहीं है। आप अगर इंप्लीमेंट नॉर्मल एरिया में नहीं करोगे आपको लाठी बरसाई जाएंगी, लेकिन अगर पेसा एक्ट के अंतर्गत जो अनुसूचित क्षेत्र है वहां पर उस कानून का उल्लंघन होता है तो सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट कुछ नहीं कर सकती। ठीक है, यही है पेसा एक्ट का पावर, इतना पावरफुल ये एक्ट। आगे समझिए, झारखंड में पेसा एक्ट का घोर उल्लंघन हुआ है। झारखंड में 2001 में पंचायती राज का कानून बनता है, आपको पता है 2000 में तो हमारा राज्य ही बनता है, तो 2001 में पंचायती राज का कानून बनता है एवं अनुसूचित क्षेत्र में पेसा एक्ट के तहत 22 प्रावधानों में से केवल 7 प्रावधानों को ही शामिल किया जाता है। जो भी आपका शेड्यूल एरिया है वहां पे जो भी कंडीशंस होते हैं शेड्यूल एरिया के, उसके टोटल 22 प्रावधानों में से 22 प्रोविजंस में से ओनली 7 प्रोविजंस को, प्रावधानों को ही शामिल किया जाता है। शेष बाकी का जो 15 आपका है, है ना, तो वही है कि पंचायत रा, पंचायती राज कानून के अंतर्गत अनुसूचित क्षेत्र में पेसा एक्ट के जो शेष 15 प्रावधान है वो लागू ही नहीं होते।
और वो लागू नहीं होता है, जिसके कारण परिणाम ये निकलता है कि उन क्षेत्रों में सामान्य प्रशासन का जो प्रावधान है जो नॉर्मल एरिया में लागू होता है, उन्हीं पंद्रह प्रावधानों को लागू कर दिया जाता है। अब शेड्यूल एरिया में रहने वाले लोग इस चीज का खुलेआम विरोध कर सकते हैं, क्योंकि पेसा एक्ट बहुत ज्यादा आदिवासियों का संरक्षित रखने के लिए, आदिवासियों को प्रोटेक्ट करने के लिए ये पेसा एक्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैंने नीचे आप लोगों के लिए लिख लिया लिख दिया है कि आदिवासियों की संस्कृति, परंपरा, रीति रिवाज और ग्राम सभा प्रशासन इत्यादि को बचाए रखने के लिए पेसा एक्ट के सारे 22 प्रावधानों को अनुसूचित क्षेत्र में लागू करना अत्यंत आवश्यक है। आप इंस्पिरेशन ले सकते हैं अलग अलग राज्यों से, जैसे छत्तीसगढ़ में अभी पेसा एक्ट लगा था, ठीक है, छत्तीसगढ़ में पेसा एक्ट लगा था, आप लोगों ने देखा वहां पे टोटल 22 वहां के जो पढ़े लिखे अनुसूचित क्षेत्र में रहने वाले लोग हैं, वहां के पढ़े लिखे लोगों ने आवाज उठाई सरकार के सामने और टोटल 22 प्रोविजंस को अपने एरिया में शामिल किया। आप लोगों में से आपकी भी तो कम्युनिटी में कई सारे पढ़े लोग ऐसे हो सकते हैं, तो टोटल 22 जो भी प्रोविजंस है उसको भी अपने एरिया में अप्लाई करवाने का आप लोगों के पास अधिकार है, उस अधिकार को आप लोगों को इस्तेमाल करना चाहिए। पेसा एक्ट के बारे में आशा करते हैं सारी चीजों को आप समझ गए होंगे और ए टू जेड इंफॉर्मेशन आप लोगों को मिल गया होगा। जब हम लोग पेसा एक्ट की पूरी कहानी को समझे तो आप समझे कि ये एक प्रकार का आरक्षण ही है, एक प्रकार का आरक्षण ही है। और मैंने अपने पिछले कई वीडियो में आप लोगों को समझाया कि अपने कई वीडियो में आप लोगों को जब जब मैंने किसी चीज के बारे में बताया तो बार बार आरक्षण का मुद्दा सामने आ रहा है, इसलिए मैं सोच रहा हूं कि अगले वीडियो में आरक्षण के ऊपर बनाऊं। आप लोगों की क्या प्रतिक्रिया है नीचे कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। ये पेसा एक्ट का वीडियो पूरी डिटेल में मैंने आप लोगों को समझाना समझाने का प्रयास किया। आशा करेंगे कि सारी चीज़ों को आप समझ पाए होंगे। ये वीडियो आपको कैसे लगा नीचे कमेंट बॉक्स में आप लोग टाइप करेंगे। इसी प्रकार के नॉलेजेबल वीडियोस को देखने के लिए हमारे साथ हमारे इस यूट्यूब परिवार में जुड़े हुए रहेंगे, है ना। नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा मोबाइल एप्लीकेशन का लिंक भी है, टेलीग्राम चैनल का लिंक भी है, वहाँ पे आप जुड़ सकते हैं और भारत की किसी भी प्रतियोगिता परीक्षा या झारखंड की किसी भी प्रतियोगिता परीक्षा, चाहे वो जेपीएससी हो, झारखंड दरोगा, झारखंड पुलिस, झारखंड उत्पाद सिपाही या सचिवालय की परीक्षा या किसी भी झारखंड की प्रतियोगिता परीक्षा की आप तैयारी करना चाहते हैं तो नीचे हमारा मोबाइल एप्लीकेशन का लिंक है, वहां पे आप झारखंड के सबसे अफोर्डेबल प्राइस में कर सकते हैं। मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद और झारखंडी जोहार।